वैसे तो आपने देवी मा के कई सारे चमतकारों के बारे में सुना ही होगा लेकिन क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि मंदिर में बसे भगवान की मूर्ती पर पसीना क्यूं आता है? शायर नहीं न, लेकिन ऐसा है मध्यप्रदेश के जबलपुर स्थित एक काली माई का मंदिर है गोंडवाना सामराजय के वक्त की गई थी स्थापित मध्यप्रदेश के जबलपुर में एक प्राचीन काली माई मंदिर स्थित है बताया जाता है कि करीब 550 साल पुरानी माता काली की भव्य प्रतिमा गोंडवाना सामराजय के दौरान स्थापित की गई थी मंदिर में एसी चलता है 24 घंट ऐसा कहा जाता है कि स्वयमसिद देवी की प्रतिमा को जरा भी गर्मी सहन नहीं होती है अगर थोड़ी सी भी गर्मी लगती है तो मूर्ती से पसीना आना शुरू हो जाता है बताया जाता है जैसे ही AC बंध होता है काली माई को पसीना आने लगता है यहीं वजह है कि मंदिर में 24 घंटे AC चलता रहता है अभी तक नहीं मिला कोई प्रमान अपता देगी देवी मा की प्रतिमा से पसीना निकलने के कारणों पर बहुत बार खोज भी की गई है लेकिन अभी तक इस बात को कोई भी प्रमान नहीं मिल सका है इस मंदिर में आने वाले श्रगालू इसे माता का चमतकार मानते हैं